तो हमारे साथ खास पैनल मौजूद है मिस्टर शांताराम नायक, सांसद congress, भूपेंद्र यादव कुछ देर में जुड़ेंगे, सांसद BJP, विनोद शर्मा राजनीतिक संपादक हैं हिंदुस्तान टाइम्स के, अजय ब्राह्मी वरिष्ठ वकील हैं, सुदीप श्रीवास्तव आरटीआई कार्यकर्ता। और सबसे पहले मैं जाऊंगी प्रशांत भूषण के पास। इस मामले में अहम भूमिका उन्होंने निभाई है और आम आदमी पार्टी से भी है। प्रशांत जी, पहला सवाल आपसे, आज जिस तरह से Supreme Court की जो ऑब्जर्वेशंस आई हैं, लीगल इनकी इम्प्लीकेशंस क्या होंगे ये आप बता सकते हैं, लेकिन मॉरल इम्प्लीकेशंस ज्यादा।
देखिए, Supreme Court को सबसे पहले तो इसी से झटका लगा कि CBI के वकील ने और CBI ने Supreme Court को गुमराह करने की कोशिश करी पिछले हियरिंग में। जब स्टेटस रिपोर्ट फाइल करी तो उस समय ये नहीं बताया कि ये status report already law minister और ये जॉइंट सेक्रेटरीज और पता नहीं और किस किस को दिखाई जा चुकी है। उसके बाद Supreme Court को लगा कि ये CBI के डायरेक्टर को बोला गया था कि अपना एफिडेविट फाइल करके ये बताएं कि किसी को दिखाई नहीं गई है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव में, यानी कि मंत्रियों वगैरह को नहीं दिखाई गई है। लेकिन CBI के डायरेक्टर ने ये तो बता दिया कि हाँ लॉ मिनिस्टर और दो जॉइंट सेक्रेटरी को दिखाई है, लेकिन ये नहीं बताया कि और किस किस को दिखाई है, क्या क्या फेरबदल इस पे किया गया उनके कहने पर। तो इसलिए Supreme Court ने इस पर गहरी आपत्ति जताई कि आप पूरा खुलासा करिए और उनको आदेश दिया CBI के डायरेक्टर को कि आप पूरा बताइए कि कौन-कौन थे, क्या-क्या बदलाव किस-किस ने करवाए, वो जो दो जॉइंट सेक्रेटरी थे उनके क्या नाम थे, और <clears throat> ये बताइए कि किस आधार पर, कौन से कानूनी आधार पर सरकार आपसे ये मांग सकती है कि भाई तुम स्टेटस रिपोर्ट दिखाओ, खासकर ऐसी इन्वेस्टिगेशन का जो कि Supreme Court के निगरानी में चल रही है और जिसमें कि प्रधानमंत्री और कई मंत्रियों की जांच हो रही है।
जी।
ऐसे मामले में उन्होंने बोला कि भाई हम लोग पहले भी ये जो हवाला वाला केस था उसमें जजमेंट दे चुके हैं।
प्रशांत जी, आपको याद होगा मिस्टर कमलनाथ ने क्लैरिफिकेशन दिया था, उन्होंने कहा था कि इस पूरे मामले में जब जांच चल रही थी तो कोल मंत्रालय ने कंटेंट दिया था, इसलिए उसने मनवाया। पीएमओ, ये पूरा मंत्रालय प्रधानमंत्री के तहत था, इसलिए पीएमओ के एक जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के अफसर ने इसे देखा। तो कंटेंट प्रोवाइडर के नाम पे आ, सरकार क्या ये एक अपना एलिबाई, एक आंसर दे सकती है?
नहीं, बिल्कुल नहीं, ये तो बहुत ही हास्यास्पद बयान है कमलनाथ जी का। वो कह रहे हैं कि भाई जब पुलिस किसी चोर से या किसी डकैत से सवालात करती है तो उसके बाद जो रिपोर्ट कोर्ट में फाइल करे वो जाकर उस डकैत से या चोर से पूछे कि भाई तुम बताओ कि हमने, हम तुम्हारी बात ठीक से लिख रहे हैं कि नहीं लिख रहे, और ये हम रिपोर्ट कोर्ट में फाइल करने जा रहे हैं तो इसलिए हम तुमको दिखा रहे हैं, आप बताइए कि आपकी बात ठीक से आ रही है कि नहीं आ रही है।
ठीक है,
ये बिल्कुल बकवास बयान है। इसके बाद तरह तरह के बयान आए। पहले ये बयान दिया गया, एक बयान ये आया कि भाई उसमें उस, उसमें उनकी अंग्रेजी ठीक नहीं थी, उसकी अंग्रेजी ठीक कर रहे थे, ये भी हास्यास्पद है। फिर ये बयान आया कि भाई ये तो CBI तो सरकार की ही एजेंसी है और कानून मंत्री और ये अटॉर्नी जनरल और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल CBI के सब वकील हैं और इसलिए वकील तो कभी भी अपने क्लाइंट से कह सकता है कि लाकर दिखाओ कि तुम क्या काम कर रहे हो।
ठीक है। हम्म लेकिन सर जिस तरह से CBI की कार्यशैली पर एक सरकार को एक तरह से आ, बोला है, CBI की कार्यशैली पर जिस तरह से Supreme Court ने कहा कि as an investigator you know your role, you are the master, you don't need to seek instructions, तो Supreme Court की नजर में CBI एक स्वायत्त संस्था है।
मतलब इन लोगों को कानून का ये तो विनीत नारायण वाले जजमेंट में, हवाला वाले जजमेंट में अट्ठानवे के में कहा गया था Supreme Court ने, और यही बोला था कि भाई जब कोई एजेंसी जांच करती है किसी फौजदारी मामले में, करप्शन के मामले में, खासकर CBI, तो उसको सरकार से कोई आदेश नहीं लेना चाहिए, सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। और इसीलिए Supreme Court ने आदेश दिया कि CBI के डायरेक्टर का दो साल का फिक्स टेन्योर होगा। CBI जो सीवीसी है उसको एक स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया जाएगा, उसको सरकार से स्वतंत्र किया जाएगा और CBI को सीवीसी के सुपरविजन में काम करना होगा। लेकिन उसमें अनफॉर्चुनेट बात यह रह गई कि एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल यानी कि ट्रांसफर, पोस्टिंग, प्रमोशन, सस्पेंशन, इस सब की पावर सरकार के पास ही रह गई। और दूसरा, चाहे CBI डायरेक्टर को फिक्स टेन्योर दे दिया गया दो साल का, लेकिन सरकारें जो हैं, हम देख रहे हैं कि सारे CBI डायरेक्टर्स को रिटायरमेंट के बाद किसी को गवर्नर बना देती है, किसी को ह्यूमन राइट्स कमीशन में भेज देती है।
तो इस तरह से CBI डायरेक्टर की भी स्वतंत्रता खत्म कर दी गई।
प्रशांत जी, क्या ये जो केस है, क्या ये केस आपको लगता है CBI की स्वायत्तता के लिए एक अहम कदम हो सकता है, जिस तरह से अब Supreme Court का रुख नजर आ रहा है?
लेकिन फिर भी
उन्नीस सौ सत्तानवे में आपको याद होगा CBI needs to be insulated from extraneous influences ये कहा गया था, लेकिन सत्तानवे से अब 2013 हो गया, कुछ ऐसा अगर हम कहें तो मोटे तौर पर नजर नहीं आता। तो क्या आपको Supreme Court के रुख से इस बार लग रहा है कि वाकई लोकपाल की भी बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी गई, लेकिन अब जाकर वाकई में जमीनी तौर पे बदलाव आ सकता है, जिस तरह से Supreme Court ने बोला है कि ये प्राइम उनका मुद्दा रहेगा?
बिल्कुल, Supreme Court ने यही बोला कि जो बात हवाला वाले केस से शुरू करी गई थी CBI को सरकार से स्वतंत्र करने की, और जो पंद्रह साल के का जो एक्सपीरियंस हुआ उससे साफ दिख रहा है कि वो प्रैक्टिस में हो नहीं पाया, वो अधूरे काम को अब पूरा करना Supreme Court का अब मेन ऑब्जेक्टिव है इस कोयले घोटाले वाले केस में।
ठीक, ठीक
उसके साथ साथ ये इंश्योर करना जरूरी है कि कोयले घोटाले में जांच सरकार से स्वतंत्र तरीके से बगैर किसी दबाव के हो सके और ये सब जो आवंटन हुए हैं इन सबको कैंसिल किया जा सके।
जी।